हेलो फ्रेंट्स, वेलकम टो SSC कोचिंग सेंटर, दोस्तों आज किस वीडियो में बात करेंगे प्रेश्यत की, प्रेश्यत के प्रेश्यत के प्रेश्यत के बारें बताएंगे और ये भी बताएंगे प्रेश्यत के ये प्रेश्यत कितने तरीके से पूछे जाते हैं दोस्तों हमें 20 को अधिक कर देंगे तो पहला प्र실स ने 550 का 20 प्रतिस्यत कितना है इसमें प्रतिस्यत आपका कितना दे रहा है इसमें 20 तो 20 संखेज आजए कितनी दे रहे किया 550 निकालना है प्रिश्ट ने, 550 का 20 प्रतिस遊戲 कितना है, इसमें दोस्तों एक फर्लुला आपको याद रखना है, फ्र्लुला आपका प्रतिश om 40慧 इंटु संखिय कितनी दे रखेंगी हैं, 550 का निकालना है, तो 550 कर देंगे, इन्टु 550 upon 100 यह लिख दिया दोस्तों अब 20 से इसको काटेंगे तो 5 वारी कर जाएगा और 5 से इसको काटेंगे तो 5 एकम 5 और 5 एकम 5 और यह 0 तो 20% कितना निकल के आएगा दोस्तों 110 550 का 20% निकल के आएगा दोस्तों 110 ही आपका आंसर हो गया तो यह फॉर्मूला आपको याद रखना है 55 इंटू संख्या पॉन हेंड्रेड अब दूसरे कॉस्चन में यही फॉर्मूला काम करेगा लेकिन किस तरीके से काम करेगा दोस्तों वह देख लेते हैं नेक्स देखते हैं 75 किस संख्या का 20 प्रथिस्थ है तो किसी संख्या का हमने 20 प्रथिस्थ निकाला है 75 निकल के आया लेकिन वो संख्या पूछी गई है कौन सी संख्या है जिसका 20 प्रथिस्थ 25 है वो निकालना है यह फॉर्मूला यहापर लिखा हुआ है दोस्तों इसमें थोड़ा चेंज हो जाएगा Würgela में फॉर्मूला यही रहेगा लेकिन थोड़ा चेंज हो जाएगा देखते है हमें इसमें क्या करना होगा प्रथिस्थ इंटू संख्या दे रखा है एंपों हंडरेट इसमें होगा आपका प्रस्ट नीचे आजाएगा 100 ऊपर चला जाएगा मतलब 100 इंटू संख्या आजाएगा दोस्तों संख्या आपकी कितनी दे रखी है 75.20 जब किसी संख्या हमें पता नहीं है कौँसी संख्या का 20% 75 वो संख्या निकाल लिए है तो हमें 100 ऊपर चला जाता है जो 20% वो नीचे आजाएगा जो प्रस्ट दे रखा वो नीचे आजाएगा अब इसे करेंगे दोस्तों 20 से इसे काटेंगे तो 5 बारी कटेगा और 5 का 75 का मल्टिप्लाइ करेंगे तो यह हो जाएगा आपका 365 यह आपका आंसर हो गया दोस्तों तो 365 दोस्तों आपका आंसर हो गया 365 वो संक्या है जिसका 20% 75 होता है आप करके देख लीजिएगा पहले चोग बैना कुश्चन बताया था उस तरीके से उसका 365 का 20% निकालेंगे तो 75 आएगा वीडियो रोग करके दोस्तों यही पर पहले वाले तरीके से करके देखिएगा यही आएगा अब नेक्स देखते हैं टाइप 3 देखते हैं दोस्तों तो 125, 1125 का कितना प्रत्सत निकाला है दोस्तों 225 आया लेकिन कितना 55 निकाला ये नहीं मालूम है वो निकालना है मैं तो इसमें क्या करना है ये 100 उपर आ जाएगा 100 इंटू ये संख्या जो निकल के आये उसे लिखेंगे 225 जो हमारा 55 निकल के आया उसे लिखेंगे अपॉन 1125 अब 225 से जब 1125 को काटेंगे तो कितनी वारी कट जाएगा ये 5 वारी कट जाएगा ये 5 वारी कट गया और 5 से जब 100 को काटेंगे तो कितनी वारी कट जाएगा दोस्तों 20 वारी कट जाएगा तो 20 प्रत्सत है 1125 का 20 प्रत्सत निकालेंगे तो 225 निकल के आएगा तो कितना प्रस्यत है दोस्तों ये 225, 20 प्रस्यत निकाला है तो 225 आया है ये इसका अंसर हो गया, थोड़ा इसमें आगे पीछे उपर नीचे हो जाता है, तो प्रेक्रिस करेंगे तो बहुत जल्दी समझ में आ जाएगा दोस्तों, अब टाइप 4 देखते हैं, टाइप 4 दे होगी, तो 100 में प्लस कर देंगे, तो 25 प्रस्यत अधिकी बात हो रही है, तो 100 में 25 प्लस कर देंगे, तो 125 हो जाएगा दोस्तों, तो आप प्रस्यत की जाएगे कितना लिख देंगे हैं, 125 लिख दिया, इन्टू, अब संक्या कितनी दे रखी हैं आपकी, 850, ये 850 लिख द देंगे दोस्तों, तो ये आजाएगा आपका, 4, 2, 5, 0 आजाएगा, और जब इसे 4 से भाग देंगे, तो इसका अंसर आएगा आपका, 1062.50, प्लस का अंसर आ रहा है दोस्तों, और ये आपका आंसर हो गया, जब 25 प्रस्यत अधिकी बात हो रही है दोस्तों, तो 100 में 25 को गैट कर देंगे, तो 125 हो गया प्रस्यत की जगा, इन्टू संख्या हमारी 850, अपॉइन हैंडरेट, जब इसको सॉल्व किया दोस्तों, इसका मल्टिप्लाई किया, तो 42.50, अपॉइन 4, जब 4 से पूरी संख्या नहीं कट रही है दोस्तों, तो आंसर पॉइंट में आ रह तो 85 रख देंगे, प्रस्यत की जगा, इन्टू संख्या कितनी है, 1400, अपॉइन 100, तो 100 से इसको काटेंगे दोस्तों, तो कितनी बारी कर जाएगा, 14 बारी कर जाएगा, और 14 का, और 85 का जा मल्टिप्लाई करेंगे, दोस्तों तो या आएगा आपका, 1190, यही आपका आंसर हो गया, बस यह फॉर्मूला याद रखना है, दोस्तों, इस टाइप का इसी फॉर्मूले से सारे सवाल हो जाएंगे, दूसरे तीसे टाइप में हमने देखा था, 100 ऊपर चला जाता है, और 85 नीच आ जाता है, और इसी फॉर्मूले से बाकी के सब पॉश्चन हो जाएंगे जिखते हैं दोस्तों, यदि A के पास B से 20 प्रिश्यत अधिक धन है, तो B के पास A से कितने प्रिश्यत प्रिश्यत कम धन है, तो A के पास B से जादा धन है, तो माण लीजि internship, पास अधिक धन की बात हो रही है तो 100 में 20 एड़ कर देंगे, प्लस कर देंगे 100 में अधिक ब स्थाफ बीशेद अधिक दन है तो एक पाफ 20 से 20 प्रेसिद अधिक धन्थ सो हाक तो इसके पास 220 है तो यही फ्ोर्मूला रख से इस Merak प्रिख देंगे दोस्तों फूढ नीचे हो जाएगा देख लेते हैं प्रतकि के प्रस्ट में और जो संख्या आपकी कितनी दे रखी है 120 आई है 20 प्रसंद अधिक है तो 120 आगी 120 को आपने नीचे रख दिया और जो 100 है उसको आपने उपर मल्टिप्लाई में रख दिया प्रतिसत के और जब इसे सौल करेंगे दोस्तों तो यह हो जाएगा आपका 20 से जब में 20 एड कर देंगे तो 120 हो जाएगा प्रस्यत कितना 20 प्रस्यत दे रखा तो 20 इंटू 100 ऊपर चला जाएगा दोस्तों और जो संख्या है आपकी 120 वो नीचे आ जाएगी सौल किया तो दोस्तों इसकांस रहा है 16 सही 2 बटे 3 अब next question देखते हैं इससे देखते हैं दोस्तों ग्यहूं के भाव में 20 प्रस्यत कमी हो जाने पर समार रुपए में कितना ग्यहूं का अधिक मात्रा में लिया जा सकता है इसका दोस्तों एक अलग formula है 100 इंटू कमी हुई कमी के लिए minus करते हैं तो कितना बचेगा आपका 80 बचेगा इसका अ गयहूं आपका पहले 100 में मिल रहा था तो आप कितनी मेंरे gemaakt करते हैं दोस्तों 100 into कितनी कमी हो रही है दोस्तों कमी हो रही है तो कमी रख देंगे तो 20% की कमी हो रही है 20% 100 कमी हो रही है तो दोस्तों कमी यानि कि 20% minus 20 तो 20 का 100 में multiply करिया तो दोस्तों यह हो गया आपका 2000 2000 हो गया 100 में ते 20 minus किया तो यह हो गया 80 एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा दोस्तों और जब आठ से इसको पूरे को काटा तो ये कट जाएगा आपका 25 बारी कट जाएगा दोस्तों तो इसका मतलब 25 परगस्यत अध्यक मात्रा में गेहूं खरीदा जा सकता है दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें दोस्तों में शेर करें और हमारी चैनल SSC कोचिंग सेंटों को सब्स्राइब करें दोस्तों